Hello students, Tally Prime 3.0 की क्लास नंबर 14 में आप सभी का स्वागत है। और आज की इस क्लास में हम सीखने वाले हैं कि हम Tally Prime software में TDS tax की कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग किस प्रकार से करते हैं और TDS की एंट्री को हम टैली सॉफ्टवेयर में किस प्रकार से करते हैं। यानी कि जब हम एंट्री करेंगे तो किस प्रकार से हमें TDS tax के लेजर क्रिएट करने होते हैं, किस प्रकार से हमें एक्सपेंसेस के लेजर क्रिएट करने होते हैं और किस प्रकार से हमें TDS की नेचर ऑफ पेमेंट की क्लास है जो क्रिएट करनी होती है। तो ये सारी बातें आज की इस क्लास में हम टैली सॉफ्टवेयर में आपके साथ लाइव और बिल्कुल प्रैक्टिकल तरीके से समझाने वाले हैं, वो भी TDS के लेटेस्ट चार्ट के साथ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, कोई भी स्टेप इस वीडियो का स्किप मत करना, क्योंकि बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी बातें होती हैं जिसको आप स्किप कर देते हो, जिसकी वजह से आप जब अपने लेवल पर टैक्स की कैलकुलेशन करते हो, चाहे वो TDS की हो चाहे वो GST की हो, तो वो प्रॉपर नहीं हो पाती है। तो वीडियो को हमेशा एंड तक जरूर देखना चाहिए। और वीडियो की शुरुआत करें उससे पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन भी है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी आप जरूर हिट कर लेना, क्योंकि आगे भी आपको इस चैनल पर इसी टाइप की नॉलेजेबल वीडियो लगातार मिलती रहेगी। तो शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की। तो दोस्तों, अगर हम बात करें TDS tax के रेट की, तो TDS का जो टैक्स रेट है वो पर्टिकुलर किसी भी नेचर ऑफ पेमेंट का स्थायी नहीं है। आप यहाँ पर देखोगे जो यहाँ पर नेचर ऑफ पेमेंट है तो किसी की threshold limit change है, किसी का टैक्स रेट भी आपको चेंज मिलेगा और सभी की सेक्शन भी आपको अलग अलग मिलेगी। तो आपको पर्टिकुलर देखना है भी आप जिस TDS head की एंट्री कर रहे हो उस एक्सपेंसेस का नेचर ऑफ पेमेंट क्या रहने वाला है और उसका सेक्शन क्या रहेगी और उसकी threshold limit क्या रहेगी और वो जो टैक्स का रेट है वो इंडिविजुअल और HUF के लिए क्या रहेगा और अदर यानी कि कंपनी वगैरह के लिए क्या कुछ रहने वाला है। तो ये आपको TDS chart के साथ जरूर कंपैरिजन करना है जिसकी एक्सपेंसेस के आप है जो एंट्री करने वाले हो। हम फॉर एग्जांपल यहाँ पर लेते हैं 194A interest की। आप यहाँ पे देख सकते हो 194 एक सेक्शन है इंटरेस्ट का और एक यहाँ पर भी है 194A interest bank का। तो ये सेक्शन आ गया, ये लागू होता है बैंकिंग पर और ये होता है नॉन बैंकिंग की यानी कि नॉर्मल इंडिविजुअल पर्सनल कंपनी के लिए। तो अगर हम बैंक की बात करें तो बैंक की आप यहाँ लिमिट देख सकते हो 40,000 रुपये की है, यानी कि अगर बैंक आपको 40,000 रुपये तक अगर आपको कोई इंटरेस्ट देता है तो आपको 40,000 से ज़्यादा का अगर कोई इंटरेस्ट पे करता है तो आपके 10% का वो TDS है जो डिडक्ट करेगा। अगर कोई इंडिविजुअल पर्सन अगर आप कंपनी में किसी को इंटरेस्ट पे कर रहे हैं तो उसकी अगर अमाउंट 5,000 या 5,000 से ज़्यादा की है तो वो 10% है जो TDS डिडक्ट करेगा। किस कंडीशन में करेगा? अगर जिसका आप TDS काट रहे हो जो आपका डिडक्टी है, ठीक है ना, आप डिडक्टर होगे, जो आपका डिडक्टी है जिसका TDS cut रहा है, अगर वो आपको पैन कार्ड अपना अवेलेबल कराता है तो आपको 10% काटना है। अगर वो पैन कार्ड अगर अवेलेबल नहीं कराते हैं तो ऐसी कंडीशन के अंदर टैक्स रेट का जस्ट है जो डबल हो जाता है, यानी कि उस कंडीशन में उसका 20% है जो TDS आपको काटना होगा। अब सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर इस सेक्शन के अंदर हमें TDS की एंट्री टैली सॉफ्टवेयर में करनी हो तो किस प्रकार से करेंगे।
एंट्री करने का तरीका सभी सेक्शन का बिल्कुल सेम रहेगा, बट आपको सेक्शन और नेचर ऑफ पेमेंट है जो अलग अलग क्रिएट करते रहना है, जो भी आपके ऊपर कंपनी के ऊपर एप्लीकेबल हो रही है। तो सबसे पहले हमें tally सॉफ्टवेयर के अंदर टीडीएस का जो टैक्सेशन फीचर है उसको हमें इनेबल करना होता है। उसके लिए हम F11 press करेंगे और बाद में इस टैक्सेशन हेड के अंदर आप यहाँ देखोगे enable tax deducted at source यानी कि टीडीएस, इस ऑप्शन को आपको यस करना होता है। तो इसको हम करेंगे यस। यहाँ पर जैसे हम इसको यस करेंगे तो उसके बाद में कंपनी की जो टीडीएस डिटेल है डिडक्टर की, यानी कि जो आपकी कंपनी की डिटेल है वो यहाँ पर हमें प्रोवाइड करवानी है। यानी कि सबसे पहला क्या पूछा जा रहा है, 10 रजिस्ट्रेशन नंबर, यानी कि जैसा हमारा जीएसटी के अंदर नंबर रजिस्ट्रेशन होता है तो हमारा जीएसटी नंबर हमें मिलता है। इसी तरीके का अगर हमारी कंपनी के ऊपर टीडीएस काटने की अगर लायबिलिटी बनती है तो ऐसी कंडीशन के अंदर हमें 10 नंबर का भी रजिस्ट्रेशन करवाना होता है जो हमारा 10 डिजिट का होता है। तो हम यहाँ पर लिखते हैं सबसे पहले हमारा कंपनी का 10 नंबर, ठीक है। उसके बाद में ऑप्शन आपसे पूछा जाएगा tax deduction and collection account number, तो यहाँ पर आप इसको AGT यहाँ पर रख देना इसको। और उसके बाद में डिडक्टर टाइप, यानी कि जो आपकी कंपनी है वो किस कैटेगरी की है, कंपनी है या फिर वो इंडिविजुअल है। तो हम यहाँ पर इंडिविजुअल कंडीशन में है तो हम इसको इंडिविजुअल और HUF select करेंगे। और उसके बाद में डिडक्टर की ब्रांच डिवीजन कौन सी एप्लीकेबल होती है वो हम यहाँ पर लिखेंगे। और उसके बाद में set alter GST detail person responsible, जैसे हम इसको ऊपर यस करेंगे तो ऐसी स्थिति के अंदर हमें उस व्यक्ति का नाम यहाँ पर लिखना है जो आपकी कंपनी के टीडीएस डिपार्टमेंट को हैंडल करता है। क्योंकि यहाँ आप देख सकते हो the all of the above details use in challan form and return, यानी कि सारी बातें वो आपकी यहाँ पर चलान की रिटर्न के अंदर जो यूज होती है। तो ऐसी स्थिति के अंदर हमें थोड़ा सा ध्यान से सारा कुछ है वो नाम हमें लिखना होता है। जैसा कि मैंने यहाँ पर मेरा नाम लिख दिया, फादर्स नेम वगैरह मैंने यहाँ पर सब कुछ डाल दिया। तो मेरा खुद का जो इन मतलब पैन नंबर है, डेजिग्नेशन मेरा यहाँ पर क्या, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया मैं अकाउंटेंट हूँ, तो मैंने यहाँ पे अकाउंटेंट की पोस्ट यहाँ पर डाल दी। मेरा पैन नंबर वगैरह सारी इन्फॉर्मेशन मेरे को यहाँ पर फिलअप करते हुए उसको कंट्रोल ए एक्सेप्ट कर देना है। और उसके बाद में ऑप्शन आपके पास आ जाएगा रेट एंड एग्जाम्पशन डिटेल्स, यानी कि ignore IT exemption limit for TDS deduction, तो इस ऑप्शन को आपको यस रखना है। और active TDS in stock item, इसको आपको नो रखना होता है। एंटर प्रेस करते हैं हम इसको एक्सेप्ट करेंगे और कंट्रोल लेके इस ऑप्शन को भी हम एक्सेप्ट करेंगे। तो ये थी हमारी स्टार्टिंग के अंदर टीडीएस की कॉन्फ़िगरेशन को सेटअप करना। अब हमें किसी कस्टमर को या हमारे किसी भी सप्लायर्स को इंटरेस्ट पे करना है, तो ऐसी स्थिति के अंदर हम उसका टीडीएस है जो डिडक्ट करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें इंटरेस्ट का एक लेजर क्रिएट करना होगा। इसके लिए हम क्रिएट पर जाएंगे, लेजर पर जाएंगे। मैंने यहाँ पे एक इंटरेस्ट बना दिया, इंटरेस्ट।
पेड, ठीक है। तो अब ये मेरी कंपनी के लिए एक इनडायरेक्ट खर्चा है, तो मैं इसको इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में रखूंगा। और उसके बाद में टाइप ऑफ लेजर को मैं यहाँ पे not applicable करूंगा। अब उसके बाद में डिटेल यहाँ पर आएगी जीएसटी एप्लीकेबल, क्या आपके इस खर्चे के ऊपर जीएसटी भी एप्लीकेबल है। अब कुछ खर्चे ऐसे भी होते हैं जहाँ पर जीएसटी भी उसके ऊपर एप्लीकेबल होता है और उसके ऊपर टीडीएस की लायबिलिटी भी बनती है। तो अगर आप उस एक्सपेंसेस की एंट्री कर रहे हो तो जहाँ पर जीएसटी है तो जीएसटी को भी आपको एप्लीकेबल रखना होगा और टीडीएस को भी आपको एप्लीकेबल करना होगा। तो अब मैं मान लीजिए इसके ऊपर जीएसटी जो not applicable कर रहा हूँ, तो मैं इसके ऊपर जीएसटी जो नहीं लगाऊंगा। तो उसके बाद में एक ऑप्शन आपसे पूछा जाएगा set alter other statutory details, तो इस ऑप्शन को आपको यस कर लेना है। तो जैसे हम यहाँ पर इसको यस करेंगे तो यहाँ पर हमारे से is TDS applicable तो पूछा जाएगा, तो हम यहाँ से इसको एप्लीकेबल करेंगे। यानी कि ये जो आपने इंटरेस्ट पेड का एक लेजर जो क्रिएट किया है, क्या उस खर्चे के ऊपर टीडीएस की लायबिलिटी बनती है, यानी कि वो क्या टीडीएस के दायरे के अंदर वो खर्चा आपका आता है। तो अगर आता है तो आपको एप्लीकेबल करना है। और उसके बाद के अंदर यहाँ पर नेचर ऑफ पेमेंट, यहाँ पर आपको एक क्लास अलग से क्रिएट करनी होती है टीडीएस ऑन इंटरेस्ट। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको एनी भी कर सकते हो, अदरवाइज आप ये क्रिएट भी कर सकते हो। तो क्रिएट करने के लिए हम आपको यहाँ पर करेंगे, जैसा कि यहाँ पर ये अमाउंट है और इसको मैंने वापस इसको यस करता हूँ टीडीएस ऑन इंटरेस्ट। अब मान लीजिए मैं यहाँ पर एक नई क्रिएट करता हूँ इंटरेस्ट, और यहाँ पर इसको मैं एक ब्रैकेट में हिंट दे देता हूँ टीडीएस का। एंटर प्रेस करेंगे। उसके बाद में इसकी सेक्शन पूछी जाएगी। सेक्शन अभी हमने चार्ट के अंदर देखा था, इंटरेस्ट की सेक्शन क्या आ रही है 194A, तो हम यहाँ पर इसको लिखने वाले हैं 194A। उसके बाद में इसका पेमेंट कोड क्या रहेगा 94A का, ठीक है। और उसके बाद के अंदर rate of individual HF with PAN के साथ कितने परसेंट आपको टीडीएस इसका डिडक्ट करना है, 10% के साथ में, ठीक है ना। और रेट ऑफ अदर डिडक्टिव के अंदर, अदर का मतलब जैसे यहाँ पर ऑप्शन आता है अदर के अंदर, तो ये हमारा टीडीएस है जो इंडिविजुअल के लिए भी 10% है और अदर कंपनी वगैरह के लिए भी ये 10% ही रहेगा। तो इसलिए हम दोनों कंडीशन में यहाँ पर इसको 10% रखेंगे, ठीक है। और उसके बाद के अंदर अगर आपके पास ये कुछ इस तरीके के ऑप्शन नहीं आता तो आप F12 press करोगे और यहाँ पर इन सभी ऑप्शन को एक बार यस कर लेना। यस करने के बाद में क्या होगा, ये कुछ डिटेल यहाँ पर इसकी और ओपन हो जाएगी, जिसके अंदर आप यहाँ पे ट्रांसपोर्ट की कैटेगरी, सॉफ्टवेयर की, ये सारी डिटेल यहाँ पर आप लिख सकते हो। तो यहाँ आप देख सकते हो भी अगर आप विद पेन के साथ कितने परसेंट का है और विदाउट पेन के साथ आपको कितना रखना है, 20% का, ठीक है। तो हमारे विद परसेंट 10% और विदाउट के साथ में 20% का। और ऐसी कंडीशन के अंदर यहाँ पर अब हमें दियर सोल्ड की वो एक लिमिट देनी भी, कितनी लिमिट तक आपका टीडीएस है जो डिडक्ट नहीं होना चाहिए, उस लिमिट के बाद में होना चाहिए। तो हम यहाँ पर इसकी जो दियर सोल्ड लिमिट आप यहाँ देख सकते हो 5000 रुपये की, ठीक है। तो वो अमाउंट हमें यहाँ पर लिखनी होती है। एंटर प्रेस करेंगे और इसको एक्सेप्ट करेंगे और उसके बाद में इस लेजर को हम एक्सेप्ट करेंगे।
अब हमें उस एक सप्लायर का या उस कस्टमर का एक लेजर हमें क्रिएट करना होगा जिसको हमें इंटरेस्ट है जो पे करना है। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया राम एंड कंपनी। अगर आपके पास ऑलरेडी है तो आप उसको अल्टर कर सकते हो। जैसे मैंने राम एंड कंपनी का एक लेजर क्रिएट कर लिया। अब मान लीजिए ये मेरे सप्लायर्स हैं, इनसे मैंने गुड्स परचेज किया है और गुड्स अगेंस्ट के अंदर मैं उसको इंटरेस्ट पे कर रहा हूँ, तो ये हमारे लिए सेंट्री क्रेडिट रहेंगे। और उसके बाद में ये ऑप्शन आपके पास आएगा स्ट्रेची डिटेल का, is TDS deductible. क्या आप इस कंपनी के ऊपर टीडीएस है जो कटोगे? बिल्कुल कटेंगे, इसको हम यस करेंगे। तो जैसे हम इसको यस करेंगे तो आपसे ऑप्शन यहाँ पर पूछा जाएगा डिडक्टी टाइप, यानी कि जो डिडक्टी है, जो आप ये कंपनी है राम एंड कंपनी, वो किस कैटेगरी के अंदर है। तो यहाँ पर आपके साथ डिडक्टी का टाइप पूछा जाएगा। इसके अंदर आपको सिलेक्ट करना है एसोसिएशन पर्सन है, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल है, कंपनी नॉलेज है, कंपनी है, रेजिडेंस के अंदर है, तो कौन सी है। अब मान लीजिए मैं इसको रखता हूँ इंडिविजुअल और रेजिडेंस के अंदर, एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पर ऑप्शन पूछा जाएगा इसके अंदर deducted TDS in same voucher, यानी कि जहाँ पर आप एंट्री कर रहे हो टीडीएस वहीं पर ही डिडक्ट हो जाना चाहिए क्या, तो बिल्कुल हो जाना चाहिए, इसको हम यस करेंगे। एंटर प्रेस करते हुए हम इसको एक्सेप्ट करेंगे और यहाँ पर हमें पेन नंबर देना जरूरी है, अदरवाइज वो हमारा 20% के हिसाब है जो टीडीएस है जो डिडक्ट हो जाएगा। मैं यहाँ पर पेन नंबर मैंने यहाँ पर डाल दिया। अब रेगुलर है तो आपको जीएसटी नंबर भी डालना है, अगर ये अनरजिस्टर्ड है तो ऐसी कंडीशन में आप यहाँ पे इसको अनरजिस्टर्ड भी रख सकते हो। एंटर प्रेस करेंगे और इसको हम एक्सेप्ट करेंगे। अब हमें TDS tax का भी एक लेजर क्रिएट करना होगा। हम यहाँ पे TDS tax का एक लेजर हम क्रिएट करते हैं, TDS payable on interest का, ठीक है। अब ये हमारी कंपनी के लिए एक लायबिलिटीज है ड्यूटीज एंड टैक्सेस, तो इसका हम ग्रुप रखेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेस के अंदर। और अब हमें यहाँ पर टाइप ऑफ ड्यूटी के अंदर टीडीएस को सिलेक्ट करना है और टीडीएस के अंदर हमें कौन सी सिलेक्शन करनी है, इंटरेस्ट टीडीएस का जो अभी हमने नेचर ऑफ क्लास है जो पेमेंट का तैयार किया था, इंटरेस्ट और इसको एक्सेप्ट करें। तो ये हमने सारे लेजर है जो क्रिएट कर लिए। अब इसकी हमें एंट्री पास करनी है। इसके लिए हम वाउचर पे जाएंगे और जनरल वाउचर हम पास करते हैं। तारीख मान लीजिए मैंने 1 अगस्त ले लिया या मैं 1 सितंबर ले लेता हूँ। और उसके बाद में डेबिट हम किसको करेंगे, इंटरेस्ट को, जो अभी हमने लेजर क्रिएट किया था इंटरेस्ट पेड का। अब मान लीजिए मैं इंटरेस्ट यहाँ पर दे रहा हूँ 10,000 रुपये का, ठीक है। और हमें किसको दे रहे हैं, राम एंड कंपनी को। तो जैसे मैं राम एंड कंपनी को सिलेक्ट करूंगा, आप यहाँ देख सकते हो इसकी अमाउंट ऑटोमेटिक 9,000 रुपये आ गई है, यानी कि 10,000 रुपये का 10% 1,000 रुपया जो ऑटोमेटिक इसका टीडीएस कट चुका है। अब इसके अकाउंट के अंदर ये 9,000 रुपये अमाउंट है जो क्रेडिट रहेगी। अब 1,000 रुपया जो डिफरेंस है वो अब कहाँ जाने वाला है, यहाँ हम रखेंगे 9,000 रुपया।
अब 1000 रुपये का जो डिफरेंस रह गया वो कहाँ जाएगा, जो अभी हमने एक TDS payable on interest का जो लेजर हमने क्रिएट किया था उसका हमें क्रेडिट करना है। <clears throat> जैसे हम इसको एंटर प्रेस करेंगे ये 1000 रुपये के अमाउंट से TDS payable के अकाउंट में आ जाएगी। और यहाँ टोटल अगर हम बात करें तो ये टोटल इसका 10-10 हज़ार रुपये का दोनों का बराबर आ जाएगा। एंटर प्रेस करते हैं, हम इस वाउचर को एक्सेप्ट करेंगे। तो इस तरीके से हमने इंटरेस्ट पे किया और उसकी सेम वाउचर के अंदर TDS है जो डिडक्ट हमने कर लिया। अब इसके हम रिपोर्टिंग पे चलते हैं। रिपोर्टिंग पे जाने के बाद हम क्या करेंगे, सबसे पहले डिस्प्ले पर हम जाएंगे, स्टेटरी रिपोर्ट पर हम जाएंगे। अदरवाइज आप सीधा यहाँ से गो टू पे भी जा सकते हो, ठीक है ना। गो टू पे आप जाओगे डायरेक्ट आप TDS report पे यहाँ से भी आप जा सकते हो, दोनों में सेम ही ऑप्शन है। तो अब जैसे हम जाएंगे तो यहाँ पर सबसे पहले आप फॉर्म 26Q अगर हम देखेंगे तो यहाँ आप देखोगे ये ऑप्शन आपको दिखाएगा, असेसेबल वैल्यू आपकी 10,000 रुपये थी और TDS जो टैक्स डिडक्टेबल वो 1000 था और आपने डिडक्टेड कितना कर दिया 1000, यानी कि 1000 था और 1000 ही आपने इसको डिडक्ट है जो कर लिया। अब यहाँ पर इसकी बैलेंस की अगर हम बात करें तो बैलेंस आप देख सकते हो, बैलेंस पेबल 1000 रुपये, यानी कि जो आपने TDS deduct किया राम एंड कंपनी का, उस टैक्स को अभी आपको ऑनलाइन पोर्टल पे गवर्नमेंट को इसका पे करना होगा, ठीक है। अब इसके लिए आप इस TDS deduction की डिटेल के अंदर देखोगे तो यहाँ पर आप इसकी प्रॉपर डिटेल डाल सकते हो, अभी TDS deduction है वो कब तक का है, ठीक है, पार्टी कौन सी है, Ram and company, nature of payment क्या है, इंटरेस्ट की डिटेल है, ड्यूटी ऑफ लेजर क्या है, TDS payable, ठीक है ना। तो इस तरीके से यहाँ से आप इसकी एक जर्नल एंट्री ऐसे भी कर सकते हो और जैसे हमने पहले एंट्री करी थी वो भी आप एंट्री कर सकते हो, दोनों का सेम ऑप्शन है। ये उस कंडीशन में करना है अगर आपने जो TDS deduct on same voucher के अंदर नहीं किया है तो उस कंडीशन के अंदर आपको यहाँ पर एंट्री करनी होगी। तो अब सबसे पहले हम इसकी हमारा जो लाइबिलिटी बनी है 1000 रुपए की उसको हम देखते हैं बैलेंस शीट में। फाइनल रिपोर्ट पे चलते हैं, बैलेंस शीट पे हम चलते हैं, Alt F1 के साथ डिटेल करी, ड्यूटीज एंड टैक्सेस पे चले तो यहाँ आप देख सकते हो 1000 की ये जो टैक्स की लाइबिलिटी है TDS payable on interest, ये आपको यहाँ पर दिखाई देगा। और इसकी एंट्री हमें पेमेंट करनी है, तो पेमेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, वाउचर पे जाएंगे और F5 select करते हैं क्योंकि हम नेक्स्ट मंथ के अंदर इसकी एंट्री पास करेंगे। मान लीजिए हमने 1/10 को इसका टैक्स है जो नेक्स्ट मंथ में पेमेंट कर दिया, तो यहाँ पे हमें कौन सा लेजर सेलेक्ट करना है, TDS payable, ठीक है। अगेंस्ट डेप्रिसिएशन वो सेम वही वाउचर आ जाएगा राम एंड कंपनी वाला, ठीक है। और उसके बाद के अंदर ये सारी डिटेल आ जाएगी। इनकम टैक्स आपने 1000 रुपये का कटा है, सरचार्ज और एजुकेशन आपने कुछ भी कलेक्ट नहीं किया हुआ है। एंटर प्रेस हम करेंगे, एंड ऑफ लिस्ट पे जाएंगे और यहाँ पर हम उस बैंक को सिलेक्ट करेंगे जिस बैंक के थ्रू हमने इसका चालान है जो जमा करवाया है। एंटर प्रेस करते हैं, इस वाउचर को भी यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। इस तरीके से हमने इसका पेमेंट का भुगतान है जो टैक्स TDS का वो कर दिया है। तो इसके लिए वापस हम डिस्प्ले पर चलते हैं, ट्रेजरी रिपोर्ट पे हम जाएंगे, TDS report को देखेंगे, 26 के देखेंगे तो यहाँ पर आप वो पीरियड हमें सेलेक्ट करना होगा।
जिस पीरियड तक हमें एंट्री कर दी। तो यहाँ आप देखोगे 1/10 की एंट्री हमने कर दी थी, ठीक है। अब उसके बाद हमें क्या करना होगा, जो हमारा चालान है उसको रिकनसाइल करना होता है। तो जैसे हमने इसको रिकनसाइल किया तो आप इसको रिकनसाइल कर सकते हो। यहाँ पर आपका ATDS का जो क्वार्टर फ्रॉम कब से है, तो यानी कि अगर आपने मान लीजिए 9 मंथ में काटा तो इसका मतलब क्या हो गया कि आपका ये जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। तो यहाँ से आप ATDS from रख सकते हो, भी हमारा सितंबर वाला है, ठीक है। यहाँ से आप 30/9 की डेट आप दे दोगे, 194A का सेक्शन है। डिडक्टिव का जो टाइप है वो नॉन कंपनी है, रेजिडेंस के अंदर है। उसके बाद के अंदर आपने अगर चेक के थ्रू जमा कराया तो चेक का नंबर, चेक की डेट, अगर BSR code जो भी आपने चालान जमा कराया उसके ऊपर BSR code आएगा। उसके बाद में चालान का नंबर, जो आपका चालान नंबर है उसकी चालान की डेट आप कब ने जमा कराई है, ठीक है। उसके बाद में जो बैंक का नेम है, कौन से बैंक से आपने डिपॉजिट करवाया है, ब्रांच का नेम कौन सा है, वो ब्रांच का नेम है यहाँ पर आपको डालना होगा, ताकि हमारी जो TDS की जो रिटर्न है वो प्रॉपर सही तरीके से मेंटेन हो। एक्सेप्ट करेंगे तो इस चालान को हमने रिकनसाइल है जो कर दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी जो 26 Q की जो रिपोर्ट है वो यहाँ से आप देख सकते हो। इसको भी आपको TDS है जो कब आपने जमा कराया है। तो इस तरीके से आप हमारी जो TDS की जो एंट्री है आप नेचर ऑफ क्लास पेमेंट में जाके, ठीक है, इसी तरीके से सभी के आप नेचर ऑफ पेमेंट आपको क्रिएट करनी है, सेक्शन उसका क्रिएट करना है और वहां पर दिए सोल्ड की लिमिट आपको वहां पर डालनी होगी। उसके बाद में सॉफ्टवेयर आप अपने हिसाब से जैसे उस अमाउंट को क्रॉस करेगा उसके बाद में टैक्स की जो डिडक्शन करना है वो ऑटोमेटिक ही करेगा। तो इसके लिए आपको प्रॉपर TDS का जो सेटिंग है, कॉन्फ़िगरेशन, वो बिल्कुल सही होना चाहिए और दियर सोल्ड लिमिट है वो भी प्रॉपर आपकी सही होनी चाहिए। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो जरूर लाइक करना, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वो भी जरूर कर लेना, क्योंकि आगे भी आपको इस चैनल पर इसी टाइप की वीडियो और भी मिलेगी।